सभी दोस्तों को Baba Batole की प्यार भरी राम राम। तो दोस्तों, जैसे जैसे देश में टेक्नोलॉजी बढ़ी है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ा है, उसी तरह से हमारा जीवन बहुत आसान होता जा रहा है। आप सभी जानते हैं, पहले प्राइवेट बैंक्स ने किया, अब क्या है, अब सरकारी बैंकों ने भी अपनी इंटरनेट बैंकिंग और साथ में उन्होंने मोबाइल ऐप भी लॉन्च करने शुरू कर दिए हैं। तो उसी के तहत PNB ने अपना pnb one नाम से मोबाइल ऐप लॉन्च किया है और ये एक बहुत बड़ा स्टेप है, क्योंकि pnb one से आप क्या कर सकते हैं, आप उसके थ्रू एफडी कर सकते हैं, आप आरडी कर सकते हैं, पीपीएफ कर सकते हैं, पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, अपनी स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब जो भी आप बैंक जाके करते थे जिसके लिए आपको टाइम लगाना पड़ता था, वो सारा काम आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल से कर सकते हैं। मगर सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है कि लोगों को ये जानकारी नहीं है कि pnb one तो हमारे पास, चलो हमें पता है कि pnb one नाम से कोई चीज़ है, मगर उसको login कैसे करना है, उसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो पहली बार अगर आपको पता लगाना है कि उसको login कैसे करना है, तो उसके लिए ये वीडियो बनाया है कि आप first time login कैसे करेंगे और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, लाइव आप आराम से देखिए, समझिए। कोई भी दिक्कत हो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना। सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जब आप इसको कर रहे हो तो आपके पास आपका आधार नंबर, आधार कार्ड जरूर होना चाहिए और आपके पास वो मोबाइल नंबर जरूर होना चाहिए जो आपका बैंक के साथ रजिस्टर्ड है और आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड है। दो चीज़ें आपको अपने पास रखनी है, अपनी बैंक की पासबुक रखनी है बस, और आपका ये प्रोसेस पूरा हो जाएगा। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि ये प्रोसेस पूरा कैसे करा जाएगा।
One login करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पे PNB one app को आपने install कर लेना है। मेरी यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं यहाँ डायरेक्टली इसको ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आपको दो ऑप्शन दिखा रहा है, प्रोसीड टू login या ओपन अकाउंट। आप यहाँ से नया अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। हमारा अकाउंट पहले से खुला हुआ है तो हमें ओपन अकाउंट को क्लिक नहीं करना है, हमें प्रोसीड टू login को क्लिक करना है। ये ऊपर वाला जो ऑप्शन दे रखा है इसको हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको न्यू यूज़र का ऑप्शन नीचे दिखाई दे रहा है, उसको आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको वो तीन ऑप्शन देगा। पहला ऑप्शन है registration with debit card, registration without debit card और रजिस्ट्रेशन विद आधार। अगर आपके पास Debit Card है और आपने उसका पिन सेट कर रखा है तो आप पहले वाला ऑप्शन ले सकते हैं, नहीं तो आपको बाकी दोनों ऑप्शन लेने पड़ेंगे। तो अभी इसमें सबसे आसान तरीका जो होता है वो आसान तरीका होता है आधार कार्ड के साथ रजिस्ट्रेशन करने का। तो हम इसमें आधार के थ्रू करेंगे, हम ये जो रजिस्ट्रेशन करेंगे वो आधार कार्ड के साथ करेंगे। तो हमें तीसरे वाला जो ऑप्शन है ये रजिस्ट्रेशन विद आधार, तो हम उसको सेलेक्ट करेंगे और इसे सेलेक्ट करने के बाद में हम यहाँ ये जो ऑप्शन दे रखा है इसको क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ये आप पढ़ सकते हैं। इन्हें पढ़ने के बाद में आपको नीचे जो है कंटिन्यू के ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में वो आपको यहाँ पे आपसे अकाउंट नंबर मांग रहा है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डालना है और उसके बाद नीचे आपको दे रहा है वो पैन कार्ड या डेट ऑफ बर्थ, आप किस तरह से आप उसको वेरीफाई करना चाहेंगे। तो पैन कार्ड अगर आपने वहाँ पे अपना जमा कर रखा है, नंबर दे रखा है, तो पैन कार्ड डाल सकते हैं, नहीं तो डेट ऑफ बर्थ से भी आप इसको कर सकते हैं। मैं डेट ऑफ बर्थ से कर रहा हूँ क्योंकि डेट ऑफ बर्थ से करना भी एक आसान प्रोसेस है, तो मैं डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर ली। उसके बाद नीचे आपको दे रहा है रजिस्ट्रेशन चैनल, उसमें आपको उसने दो ऑप्शन दिए हैं, एक दिया है मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज, दूसरा दिया है mobile and internet banking services. तो हम पूरी फैसिलिटी लेंगे तो mobile and internet banking select करेंगे। नीचे उसने ऑप्शन दे रखा है व्यू ओनली या व्यू एंड ट्रांजैक्शन। तो प्रीफर मोड ऑफ ऑपरेशन में हम व्यू एंड ट्रांजैक्शन ही सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि व्यू खाली करोगे तो सिर्फ आप उसमें देख सकते हो, कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाओगे, यानी किसी दूसरे को पैसा ट्रांसफ़र करना है, एफडी ओपन करनी है, पीपीएफ ओपन करना है, वो सब आप नहीं कर पाओगे। तो इसलिए व्यू एंड ट्रांजैक्शन वाला जो ऑप्शन होता है नीचे वाला, उसी ऑप्शन को हमें सेलेक्ट करके रखना चाहिए ताकि हम उसको अच्छे से यूज़ कर पाएँ PNB one को। यहाँ करने के बाद आपको कंटिन्यू को क्लिक कर देना है। तो जैसे आप उसको क्लिक करेंगे, अब ये आपका जो मोबाइल नंबर उसके साथ एनरोल्ड है बैंक में, उस पर आपका एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे भर देना है और उसके बाद में आपको कंटिन्यू को प्रेस कर देना है। उसके बाद ये आपसे यहाँ पे आपका आधार नंबर मांग रहा है, तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है और नीचे जो बॉक्स बना हुआ है, डब्बा बना हुआ है, इस डब्बे को आपको टिक कर देना है यहाँ पे और उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट को क्लिक करेंगे। इस सबमिट को क्लिक करने के बाद आपका जो नेक्स्ट स्क्रीन आएगी उसमें आपके पास एक ओटीपी आएगा उस नंबर पे जो आपका आधार के साथ लिंक्ड है। तो वहाँ पे जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी आपको इसमें भर देना है। उसे भरने के बाद आप दोबारा से कंटिन्यू को क्लिक करेंगे। ये क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे आपको तीन तरह के पासवर्ड सेट करने हैं। सबसे पहले sign in पासवर्ड करना है, दूसरा ट्रांजैक्शन पासवर्ड करना है और तीसरा टी पिन करना है। तो पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग रखना है। जैसे जैसे आप पासवर्ड इसमें भरते जाएंगे वो आपको बता देगा कि आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग है या नहीं है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी आपको ठीक लगे वो पासवर्ड डाल सकते हैं, अपना नाम, अपनी जन्मतिथि के हिसाब से, या फिर आप अपने शहर के हिसाब से या अपने गांव के हिसाब से जो भी आपको पासवर्ड ठीक लगे वो पासवर्ड आप यहाँ पे भर दें। जैसे जैसे आप भरेंगे, देखो नीचे इसमें दिखा रहा है पासवर्ड स्ट्रेंथ वेरी स्ट्रॉन्ग, और ये पासवर्ड आप अपने पास कहीं पे नोट करके रख लें, क्योंकि अगर आप ये भूल गए तो फिर आपको फिर बाद में दोबारा दिक्कत होगी। तो इन पासवर्ड को सेट करने के बाद में, जैसे इसमें मैंने एग्जांपल भी दिया है कि आप किस तरह का पासवर्ड रख सकते हैं। टी पिन जो होगा वो आपका, जैसे आप अपना Debit Card की पिन सेट करते हैं उस तरह से चार डिजिट का होता है ये, three three zero seven one two three four five six seven eight, जो भी आपको चार डिजिट आपको यहाँ पे रखनी है तो चार डिजिट आप रख के यहाँ पे सबमिट को क्लिक कर देंगे तो आपका ये पासवर्ड सेट हो गया है। इसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है sign in का, तो अब आपको यहाँ पे sign in को क्लिक करना है। sign in को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रहा है प्रोसीड टू login. जैसे आपने login को क्लिक किया तो आपका यूज़र आईडी यहाँ पे मांग रहा है। यूज़र आईडी आपकी बैंक की पासबुक पर कस्टमर नंबर के नाम से लिखा रहता है। ये कस्टमर नंबर जो आपके बैंक की पासबुक में लिखा हुआ है ये आपका यूज़र आईडी होगा और उसके बाद आप इसको sign in को क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको वो सिम सेलेक्ट करना है जो आपका बैंक के साथ रजिस्टर्ड है, तो उस सिम को आपको सेलेक्ट करके, अगर आपका एक ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर दो हैं तो वो सिम सेलेक्ट करें और कंटिन्यू को क्लिक कर दें। आपके पास एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना है। तो जैसे ही आप इस ओटीपी को फिल करेंगे, ओटीपी फिल करने के बाद में आपको अपना चार डिजिट का एम पिन डालना है जो आपने अभी सेट किया था। उस चार डिजिट के एम पिन को आप यहाँ पे सेट कर देंगे। उसको सेट करने के बाद आपने जैसे देखेंगे तो आपका वो login हो जाएगा, इन्फॉर्मेशन देगा और आपका login हो गया। यहाँ से आप अपना ओपन एफडी कर सकते हैं, आरडी कर सकते हैं, अपना इंश्योरेंस ले सकते हैं, पीपीएफ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इसके थ्रू कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है। कोई भी आपको क्वेरी हो, कोई भी आपके सवाल हो तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद।